Hello and welcome back to PYQpedia. तो हम लोग revision through previous year question series चला रहे हैं और इस कड़ी में हम UPPSC की 2018 के क्वेश्चन कर चुके हैं और ये फोर्थ लेक्चर है। हमने फर्स्ट थ्री लेक्चर जो थी, थ्री क्लासेस थी, उसमें हमने UPPSC की जो 2018 की क्वेश्चन थी उसको हम लोगों ने डिस्कस किया था और आज से हम लोग 2019 की जो प्रीलिम्स की पेपर थी उसकी डिस्कशन स्टार्ट कर रहे हैं। और इसमें आज हम लोग एक से पचास क्वेश्चन करेंगे पार्ट वन का, एंड इन नेक्स्ट वीडियो फिर इक्यावन से सौ तक करेंगे और फिर हम लोग एक सौ एक से वन फिफ्टी तक करेंगे। तो ऐसे तीन वीडियो में we are going to complete this 2019 part, फिर हम लोग 2020 का करेंगे। सो, इसकी pdf आपको Telegram channel P Y Q underscore Pedia पे मिल जाएगी और आपको कोई सजेशन देनी हो या कुछ भी ऐसा आ, कोई प्रॉब्लम लगे आपको, किसी ऑप्शन में कोई एरर लगे तो you can mail मी और you can write in contact comment section. Okay, so let's start this session. पहला क्वेश्चन है हमारा कि newly appointed managing director of IMF कौन है, है ना। तो आईएमएफ की जो मैनेजिंग डायरेक्टर है वो आपको यह है क्रिस्टालिना जॉर्जीवा, क्रिस्टालिना जॉर्जीवा। और आपको पता होगा कि आईएमएफ की जो हेडक्वार्टर है वो है वॉशिंगटन डीसी, वॉशिंगटन डीसी में है। एक इन्फॉर्मेशन ये याद रखिए, ये जो क्रिस्टालिना जॉर्जीवा है वो आपको बुल्गारिया की है, है ना, बुल्गारियन इकोनॉमिस्ट हैं, है ना। और आईएमएफ कौन कौन रिपोर्ट निकालती है? World economic outlook, global financial stability report and fiscal monitor. ठीक है, इसके बाद आप याद रखिए कि इंडिया के जो अब इसमें कौन कौन है, जैसे सुरजीत भल्ला है, सुरजीत भल्ला एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थे, है ना, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ऑफ आईएमएफ ये थे, है ना, ये पहले एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ऑफ आईएमएफ थे। और फिर अगर इसमें कृष्णा लैगार्ड क्या थे, तो ये she is a French politician, politicians, है ना, लॉयर थी and served as the president of European Central Bank की प्रेसिडेंट थे। ठीक है, तो ये आप इतना याद रखें। रघुराम राजन आपको पता ही है, सो ये एडिशनल डिटेल आपकी इसमें भी एक्सप्लेनेशन में दी हुई है। अगला क्वेश्चन है कि the national programme launched on October ten two thousand nineteen by the Indian government to encourage talented children to enrich their skill. कौन सी स्कीम लॉन्च की गई थी इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा कि बच्चों की जो टैलेंटेड बच्चे हैं उसकी स्किल को रिच इनरिच करने के लिए। तो इसमें आपकी लक्ष्य है, प्रतिभा है, ध्रुव है, परिवर्तन है। तो आपको पता होना चाहिए कि लक्ष्य जो है ये आपका labour room quality improvement initiative है कि जो लेबर रूम होती है, है ना, जहाँ पे मैटरनिटी ऑपरेशन थिएटर्स होती है, पब्लिक हेल्थ फैसिलिटीज़ में बच्चे जहाँ होते हैं वहाँ पे क्वालिटी करने के लिए, क्वालिटी इम्प्रूवमेंट के लिए लक्ष्य प्रोग्राम लाया था, वो लक्ष्य ये था, ठीक है। तो ये लक्ष्य प्रोग्राम है। और ध्रुव एक प्रधानमंत्री innovative innovative learning programme Dhruv launch की गई थी एंड that ध्रुव जो है सो मिनिस्ट्री ऑफ एमएचआरडी के द्वारा स्टार्ट की गई थी, एमएचआरडी के द्वारा, ठीक है। कि यहाँ पे जो to identify and encourage talented children to enrich their skill and knowledge, उसकी स्किल और नॉलेज को इनरिच करने के लिए। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, ध्रुव, ठीक है। ये एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है, इसमें आपको मैच करनी है, है ना। तो जैसे थॉमस कुक है, तो थॉमस कुक लिमिटेड ये कंपनी का नाम है, ये British tours and travel company थी। So British tours and travel company ये जो है सो थॉमस कुक लिमिटेड। ग्रेटा थनबर्ग जो है आपको पता है कि इन्वायरमेंटल एक्टिविस्ट है और ये कहाँ की है, ये स्वीडिश है, स्वीडिश एक एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट है। देन डॉक्टर उषा किरण, ये जो है सो आ, इस इनको भारत भारती अवार्ड मिला था, उषा किरण भारत भारती अवार्ड मिला था। अब ये भारत भारती अवार्ड जो है ये आपको हिंदी लिटरेचर में जो जिस सम्मान मिला है कि हिंदी लिटरेचर में जिनकी कंट्रीब्यूशन है, ट्रिमेंडस कंट्रीब्यूशन, उनको मिलती है। और ये highest award given by the Uttar Pradesh Hindi Sansthan, Uttar Pradesh Hindi Sansthan के द्वारा भारत भारती अवार्ड दी जाती है, जो उस समय 2018 में दी गई थी किसको, डॉक्टर उषा किरण को। क्लियर। देन कैरी लैम कौन है, सो कैरी लैम जो है वो हांगकांग की लीडर है, ठीक है। तो ये आपकी आंसर हो गई डी, आपकी पूरी डिटेल इसमें दी हुई है। अगला है कि 2019 में नोबेल प्राइज इकोनॉमिक्स में किस was given to a women for the second time, एक वीमेन को दूसरी बार दी गई है। Name the first women who was earlier awarded this prize, ठीक है, मतलब सेकेंड टाइम वीमेन को दी गई है, मतलब आज तक दो ही बार वीमेन को नोबेल प्राइज मिली है, है ना। और तो पहली बार किसको मिली थी, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। तो ये है एलिनार ऑस्ट्रोम, एलिनार ऑस्ट्रोम को मिली थी, ठीक है। सो 2019 अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार दूसरी बार किसी महिला को दिया गया, मतलब दूसरी बार महिला दूसरी बार है, है ना। तो पहली बार कौन, किस महिला को दिया गया था, है ना, प्रथम महिला कौन थी, तो है एलिनार ऑस्ट्रोम। क्लियर। नाउ 2000, अब इसमें ना आपको ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आपको सबसे ज़्यादा याद रखना है कि 2023 में नोबेल प्राइज़ किसको किसको मिला है। तो अगर आप फिजिक्स की बात करें, हम आपको इसमें दिखा देते हैं कि फिजिक्स की बात करें, आप सारी याद रखेंगे तो एगोस्तिनी तुनिशिया की, हैं, देन फ्रेनेक हंगरी की, एने फ्रांस के, इसको मिली है फिजिक्स की। यहाँ पे इन्होंने आ, Experimental method that generate attoseconds pulses of light for the study of electron dynamics in matter. तो आप इतना याद रख सकते हैं कि study of electron dynamics of matter के लिए तीन लोगों को फिजिक्स में नोबेल प्राइज मिली है, एजोस्टिनी है ना, एंड फ्रेनेक एंड एन ए, ठीक है। देन आपको केमिस्ट्री में मिली है फिर तीन लोगों को, लुइस, एलेक्सी, मोंगी, है ना, इनको मिला है क्वांटम डॉट्स के लिए। तो ये इलेक्ट्रॉन डायनामिक्स के लिए और ये क्वांटम डॉट्स के लिए। और मेडिसिन में मिली है दो लोगों को, कटालिन है और ड्रू है, तो कटालिन ड्रू को मिली है और इन्होंने discoveries concerning nucleosides base modification that enable the development of effective mRNA vaccine. तो एमआरएनए वैक्सीन कोविड नाइन्टीन के अगेंस्ट में एमआरएनए वैक्सीन के लिए दो लोगों को मेडिसिन में मिली है, वन is a Katalin Kariko और एक ड्रू। फिर लिटरेचर में किसको मिली है? जॉन ओलाफ फोशे को मिली है। इन्होंने नॉर्वेन जो लैंग्वेज है उसमें innovative plays and prose which gave voice to the unsayable, ठीक है, सो इनोवेटिव प्लेज वगैरह इन्होंने लिखी हैं, तो इनको मिली है जॉन ओलाफ फोशे को। देन नोबेल पीस प्राइज जो मिला है नारगेस मोहम्मदी, ये ईरान के हैं। ये ऑपरेशन ऑफ वुमेन के खिलाफ जो ऑपरेशन होती थी ईरान में उसके खिलाफ लड़े थे, तो इसलिए उनको नोबेल पीस प्राइज मिली है। और इकोनॉमिक साइंस में जो मिली है वो गोल्डिन को मिली है, गोल्डी को for having advance our understanding of women's labour market outcome. तो विमेंस लेबर मार्केट आउटकम के अंडरस्टैंडिंग के लिए गोल्डिन को मिला है। तो ये विमेंस लेबर याद रखना, इसमें ऑपरेशन ऑफ विमेन के अगेंस्ट में याद रखना, देन इसमें नॉर्वेनियन इतना याद रखोगे तब भी काम चलेगा प्ले प्रोज के। यहाँ पे कोविड नाइन्टीन, यहाँ क्वांटम डॉट और इलेक्ट्रॉनिक डायनामिक्स, तो ये आपको याद रखनी है नोबेल प्राइज 2023 की। अगला है कि रूरल सैनिटेशन स्ट्रेटजी जो मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के द्वारा 2000 सितंबर 2019 में लॉन्च किया गया था, किस टाइम पीरियड के लिए था, ठीक है। तो आप याद रखें कि department of drinking water and sanitation ये आती है किसके अंदर, अंदर मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति, है ना। इन्होंने 10 साल का रूरल सैनिटेशन स्ट्रेटजी बनाई थी 2019 से 2029 तक, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा 2019 से 29 तक। ये इसमें क्या है कि देयर आर सम फ्रेमवर्क जो लोकल गवर्नमेंट्स को गाइड करेगा, जो पॉलिसी मेकर्स हैं उनको, ठीक है ना, और जो स्टेक होल्डर है उनको गाइड करेगा कि जैसे ओडीएफ की स्टेटस कैसे मिलेगी, ओडीएफ स्टेटस के बारे में, ठीक है ना, कि लोग हर सारे लोग टॉयलेट यूज करें, हर विलेज के पास सॉलिड और लिक्विड वेस्ट मैनेजमेंट हो, ये सारी चीज़ें ये आपको हमने एक्सप्लेनेशन में लिख दी है। अगला है कि central institute of Indian language ये कहाँ पे है, central institute of Indian language किस जगह पे है, तो ये सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ लैंग्वेज ये आपको मैसूर में है, है ना, मैसूर में है। और ये आती है language bureau ministry of education के अंदर में आती है, उसकी पार्ट है। और ये फाउंड की गई थी सिक्सटीन नाइनटीन सिक्सटी नाइन को, 17 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को central institute of Indian language बनाई गई थी मैसूर में, और ये पार्ट है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की। ठीक है, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है कि India aims to achieve land degradation neutrally, किस साल तक इंडिया चाहती है कि लैंड डिग्रेडेशन एकदम न्यूट्रल हो जाए? तो इंडिया ने 2030 तक प्लान किया है कि लैंड डिग्रेडेशन न्यूट्रल हो जाए, और लैंड डिग्रेडेशन होता गया है, it is just a loss of the productive capacity of the soil की प्रोडक्टिव कैपेसिटी जो लॉस हो जाएगी, लॉस होती है, है ना, उसको बोलते हैं लैंड डिग्रेडेशन। डिटोरिएट हो गया या loss of productive capacity of the land, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला है which geosynchronous satellite launch vehicle was used by ISRO to launch Chandrayaan two को लॉन्च करने के लिए इसरो ने कौन जीएसएलवी का यूज किया था? तो ये आप याद रख सकते हैं। सो चंद्रयान के लिए G S L V M K three M one ये किया था। लेकिन अभी अगर आप बात करें तो आपको तीन हो गई, चंद्रयान वन, चंद्रयान टू, चंद्रयान थ्री। ये आपको चंद्रयान थ्री आपको पता होगा कि इंडिया चौथी नेशन बनी है जो और कि लूनर सरफेस पे लैंड किया है, और पहला कि मून के साउथ पोल पे जो लैंड किया है। ठीक है, तो चंद्रयान वन, चंद्रयान टू, चंद्रयान थ्री, वन दो हज़ार आठ में लॉन्च हुआ था, टू उन्नीस में और थ्री दो हज़ार तेईस में। क्लियर। यहाँ पे जो लॉन्च व्हीकल थी पी एस एल वी थी, यहाँ पे G S L V M K three थी जो पूछा है। अब आपको पूछा जा सकता है कि चंद्रयान थ्री में कौन सी है, सो एल वी एम थ्री, और ये साउथ पोल में, ये साउथ पोल में कोशिश की थी और ये साउथ पोल में। क्लियर, तो ये आपको याद रखना है। इसमें पार्टनर थी Japan lunar polar exploration mission के लिए, नासा सपोर्ट मिली थी और यूरोपियन स्पेस एजेंसी से सपोर्ट मिली थी। क्लियर, तो ये आपको एक बार और अच्छे से देख लेना तो आपको समझ आ जाएगी। अगला क्वेश्चन है कि which of the following statement about India's largest charkha, India की लार्जेस्ट चरखा के बारे में कौन सी स्टेटमेंट सही है? तो इंडिया की जो लार्जेस्ट चरखा है स्पिनिंग व्हील, वो प्लास्टिक वेट से बनी हुई है, प्लास्टिक वेट वेस्ट से बनी हुई है। और ये कहाँ पे हुई है? नोएडा में इनॉग्रेट हुई थी, महात्मा गांधी के 150वें बर्थ एनिवर्सरी पे लॉन्च की गई थी नोएडा में, और ये प्लास्टिक वेस्ट से बनी हुई थी। ठीक है, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला है कि which of the following organism has white blood, किसकी वाइट ब्लड होती है? तो पहली बात क्या है कि इसमें अगर लिजार्ड की बात करें तो लिजार्ड का तो रेड ब्लड होती है, ठीक है, छिपकली का तो रेड ब्लड होगी, आप देखे होंगे कटते हुए उनको, तो रेड ब्लड होती है। देन जो आपको हाउसबग एंड मॉस्किटो है, इस ये सब ना, और ये कॉकरोच है, ये, ये तीनों जो होती है ये होती है आर्थ्रोपॉड्स, और इन आर्थ्रोपॉड्स में कंटेन नॉट हेमोग्लोबिन नहीं होती है, है ना, हेमोग्लोबिन नहीं होती है, सो रेड पिगमेंट है नहीं, तो इसीलिए ब्लड जो होता है कलरलेस और वाइट होती है। तो कॉकरोच हो गई। अब ये क्या है कि जितने भी आर्थ्रोपॉड्स होते हैं वो सबके वाइट ब्लड होते हैं। हाउस बग और मॉस्किटो इज ऑल्सो आर्थ्रोपॉड, ये लेकिन क्या होता है ना, तो इसका आंसर कोई भी नहीं होगा, है ना, इसमें तीनों आंसर हो जाएगा। बट पहले ये आंसर दी गई थी कॉकरोच, बट ये कॉकरोच नहीं होगा क्योंकि ये, ये सोच के दिया गया था कि हाउस बग और मॉस्किटो जब आपकी ह्यूमन ब्लड को सक करती है ना तो उसमें रेड हो जाती है, है ना। बट ये तीनों एथ्रोपॉड्स में आती है तो इसमें हेमोग्लोबिन होती नहीं है, और जब हेमोग्लोबिन होगी नहीं तो इसमें आपकी जो आंसर्स हो जाएंगी वो हो जाएगी कि ये तीनों में आपकी वाइट ब्लड होगी, तो इसमें से कोई भी सही नहीं होगा। आपसे पूछा है कि किसमें वाइट ब्लड होती है तो ये तीनों में होगी, तो एक से ज़्यादा सही हो गई, ठीक है। अब इसमें देखो आर्थ्रोपोड्स में तीन होती है, one is the insect, one होता है अर्कनिया, अर्कनिडा और क्रस्टेशिया। तो ये होती है, देखो इसमें इंसेक्ट में आ जाती है, मॉस्किटो भी आ जाती है, कॉकरोच भी आ जाती है और बग भी आ जाती है। तो यही इंसेक्टा, तो ये तो इंसेक्ट में आ गया, सो सब आर्थ्रोपोड्स में आते हैं। आर्थ्रोपोड्स के आपके तीन क्लासिफिकेशन है, इंसेक्टा, अर्कनिडा एंड क्रस्टेशिया, ठीक है। तो आर्थ्रोपोड्स में तीनों आ गए, तो इसलिए इसके आंसर कोई भी नहीं होगी। देन अगला क्वेश्चन है कि nitrogen fixing bacteria, bacteria make combination with cells of the roots, कौन सी रूट्स के साथ सेल बनाती है? तो ये आपको जो होती है लेग्यूमिनस प्लांट के साथ बनाती है। अब लेग्यूमिनस प्लांट जो होती है ये इसके साथ सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होती है। सिम्बायोटिक रिलेशनशिप मतलब तुम मुझे कुछ दो हम तुम्हें कुछ देंगे, वो वाली रिलेशनशिप है ना। तो, अ, फिक्स, तो ये क्या करती है, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन जो होती है उसको नाइट्रेट्स में कन्वर्ट करती है, ठीक है। तो एटमॉस्फेयर से क्या करती है, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को लेती है और उसको क्या करती है, कन्वर्ट करती है नाइट्रेट्स या नाइट्राइट्स में, ठीक है। इसमें आ जाएंगे बीन्स हो गए, देन फिर सोयाबीन हो गया, है ना, देन फिर अल्फा अल्फा, पीनट्स, लेंटिल्स, जितनी भी दाल होती है ना, पल्सेज वगैरह, सारी इसमें आ जाएंगी लिगमस, लेग्यूमिनस प्लांट में, ठीक है। तो ये आंसर आपको लेग्यूमिनस प्लांट हो जाएगी, दाल। अगला क्वेश्चन है कि what happen when some charge is placed on a soap bubble. Soap bubble पे चार्ज रखते हैं तो क्या होता है? देखो अगर आप सोप बबल पे चार्ज रखोगे तो इसकी रेडियस इंक्रीज ही करेगी, इट्स रेडियस इंक्रीजेज, है ना। देखो अब क्या होता है, जो सोप बबल्स होती हैं ये आप पॉजिटिव चार्ज रखो या निगेटिव चार्ज रखो, इनकी रेडियस इंक्रीज ही करेगी, तो ये आप याद रखेंगे। होता क्या है, अब इसमें ज़्यादा समझाना नहीं है, मैं थोड़ा सा समझा देता हूँ कि सोप बबल्स की जो मॉलिक्यूल्स होती हैं ये तो अंदर में वैकेंट खाली होती है, है ना, तो जितनी मॉलिक्यूल्स होती है वो यहीं पे होती है, ठीक है, सो सरफेस पे होती है। तो अब जब हम चार्ज इसमें देते हैं तो ये क्या होगा, सरफेस पे ही चार्ज होगा, ठीक है। अब जब सरफेस पे ही चार्ज होगा तो अब क्या हो गया कि दोनों अगर पॉजिटिव चार्ज दे या निगेटिव चार्ज दे तो ये दोनों जो चार्जेज होंगी इनकी टेंडेंसी क्या है कि रिपल्सन होगी, क्योंकि आप सेम टाइम का चार्ज दे रहे हो तो रिपल्सन होगी, तो रिपल्सन होगी तो दोनों एक दूसरे को रिपेल करेंगे, दोनों एक दूसरे को जब रिपेल करेंगे सेम चार्जेस तो इसकी रेडियस क्या होगी, इंक्रीज करेगी। तो ये सिंपल से है। अगर आप निगेटिव ही रखते इसके सरफेस पे तो निगेटिव निगेटिव ही चार्ज रहती, पॉजिटिव चार्ज तो है नहीं, तो एक दूसरे को रिपेल करती, रिपेल करने पे क्या होगा कि इसकी रेडियस इंक्रीज करेगी। तो दोनों केस में रेडियस इंक्रीज करेगी। होप आपको समझ में आ गया होगा, नहीं तो फिर आप रिपीट करके सुन लेना, ये एक्सप्लेनेशन लिखा हुआ है।
अगला है कि which of the following pair is pairs is not correctly match. देखो ऑक्सीटोसिन, रेयॉन, तो ये सब बात की है। सो ऑक्सीटोसिन एक हार्मोन है, ठीक है ना। ये हार्मोन आपको ऑक्सीटोसिन ये कहाँ पे बनती है, तो ये हाइपोथैलेमस बनती है। अब हाइपोथैलेमस कहाँ पे है, आ, तो हाइपोथैलेमस जो है आपको ये देखो हाइपोथैलेमस में प्रोड्यूस ब्रेन में होती है, है ना। तो हाइपोथैलेमस में ये बनती है, हाइपोथैलेमस में ऑक्सीटोसिन, और ये जो होती है सेक्रेट किसके द्वारा होता है, किसके द्वारा सेक्रेटेड होते हैं, secreted by, secreted by the pituitary gland. तो ये याद रखना है। जैसे रिप्रोडक्शन में ये प्ले करती है रोल, चाइल्ड बर्थ में, है ना, लैक्टेशन, है ना, ये सारी चीज़ों में आपको ऑक्सीटोसिन हेल्प करती है, ठीक है। मैमरी ग्लैंड को इंड्यूस, मिल्क इंड्यूस करने में भी ये हेल्प करती है, है ना। तो ये आपको ऑक्सीटोसिन एक हार्मोन है, तो ये तो बिल्कुल सही है। देन बात करते हैं कि एस्पार्टेम क्या है, तो ये एक सिंथेटिक स्वीटनर है, मीठा बनाने वाला, तो ये भी सही है। नियोप्रीन की अगर बात करें, सो नियोप्रीन की अगर बात करें, सो नियोप्रीन जो है वो आपको एक रबर है, स्पेशलाइज्ड रबर है। और रेयॉन जो है, रेयॉन क्या है, ये आर्टिफिशियल टेक्सटाइल है, आर्टिफिशियल टेक्सटाइल, ठीक है। ये आपको फर्स्ट मैन मेड फाइबर इसको बोलते हैं, first man made fibre fibre. अब ये बोल रहा है कि मॉडिफाइड स्टार्च, नहीं, ये मॉडिफाइड स्टार्च नहीं है। तो नॉट में हमारा आंसर यही होगा कि मॉडिफाइड स्ट्रक्चर वो होती है जो स्टा-, स्टार्च, मॉडिफाइड स्टार्च वो होती है कि जो स्टार्च है उससे एक्सट्रैक्ट करते हैं, है ना। जैसे एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम, अ, जो ग्रेन्स हो गया, जो अनाज हो गई, जो वेजिटेबल हो गई, वहाँ से जैसे मैदा हो गया, है ना, वीट, मेज, पोटैटो, इससे एक्सट्रैक्ट करते हैं, that's a modified starch. Starch से कोई और आप एक्सट्रैक्ट करते हो जो चीज़ है उससे मॉडिफाइड स्टार्च बोल देंगे, ठीक है। तो ये पूरी हो गई, तो आंसर क्या हो गई आपकी, रेयॉन, ये आर्टिफिशियल टेक्सटाइल है, ना कि मॉडिफाइड स्टार्च। ये एक्सप्लेनेशन है। अगला है कि which of the following substance is not a protein, कौन सा इसमें प्रोटीन नहीं है। देखो कॉटन, हेयर, स्पाइडर सिल्क और हुप, ठीक है, इसमें है। तो हेयर जो होती है, हेयर हो गई, स्पाइडर सिल्क हो गई, हुप हो गई। हुफ्स जो होती है ये भी बनी होती हैं प्रोटीन से, इसको प्रोटीन जिसको बोलते हैं केराटिन, ठीक है। और केराटिन से ही हेयर भी बनती है, केराटिन से हेयर बनती है, केराटिन से ही नेल बनती है। तो हुप्स जो कुबर होती है ऊँट की, है ना, वो नेल भी उसी से बनती है। देन और क्या हो जाएंगे, हॉर्न्स जो सिंग होती है, ठीक है, फीदर्स, ये सारी चीज़ें जो है सो केराटिन से बनती है। और अगर स्पाइडर सिल्क जो होती है वो भी आपको कॉटन से ही कंसिस्ट ऑफ प्रोटीन्स, लेकिन कॉटन जो है वो फाइबर जैसे प्लांट की फाइबर होती है वैसे होती है, इट मेक्स फ्रॉम द, ये जो it made from the carbohydrate, ये बनती है कार्बोहाइड्रेट से, और कार्बोहाइड्रेट्स जिसको हम लोग बोलते हैं सेलुलोज। तो ये आप याद रखेंगे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, कॉटन। कॉटन जो है सो प्रोटीन नहीं है, कार्बोहाइड्रेट से बनता है, ये एक्सप्लेनेशन है।
अगला है, a liquid remains hot और cold for a long time in thermos flask because there is no loss और गेन ऑफ हीट बाई। बोल रहा है कि जो आपकी थर्मस बोतल होती है ना, थर्मल, थर्मस फ्लास्क, वहाँ पे क्या होता है कि आपकी पानी जो है सो आप हॉट रखोगे तो हॉट बहुत देर तक रहता है, कोल्ड रखोगे तो कोल्ड रहता है। इसका क्या कारण है? कंडक्शन, कन्वेक्शन एंड रेडिएशन, दोनों, none of the above. So conduction क्या होता है? डायरेक्ट कनेक्ट से जो ट्रांसफर होती है हीट की, थर्मल एनर्जी की, उसको बोलते हैं कंडक्शन, डायरेक्ट कनेक्ट से। और कन्वेक्शन जो होता है वो लिक्विड या मूवमेंट से होती है, energy through the movement of liquid की मूवमेंट हो रही है, मतलब वाटर की बात कर रहे हैं तो वाटर की जो मूवमेंट होती है उससे जो अगर आपको ट्रांसफर होती है एनर्जी, दैट्स अ कन्वेक्शन। तो ये दोनों कारण है कि नो कोई, कोई लॉस नहीं होता है, क्योंकि ना ही कंडक्शन होता है, मतलब डायरेक्ट कंटेक्ट नहीं होती है, है ना, और ना ही इसमें क्या होता है, फ्लो होती है। तो कंडक्शन और कन्वेक्शन और रेडिएशन क्या हो गया, थर्मल इमिशन से अगर हो रहा है तो, तो ये तीनों में से कुछ भी नहीं होता है। सो आंसर क्या हो जाएगा, both one and both A and B. So ना कंडक्शन होती है, ना कन्वेक्शन, ना रेडिएशन, ठीक है, क्योंकि ये तीनों से लॉस होती है, है ना। ये एक्सप्लेनेशन है। अगला है कि which of the following glands in human body acts both as a, क्या हो गया, अंतःस्रावी और एक्सोक्रिन ग्लैंड है, बहिस्रावी, दोनों होगा। तो इसमें से कौन सा है? सो सी, पैनक्रिया जो है ये एक एब्डोमिनल ऑर्गन है जो जिसमें एंडोक्रिन और एक्सोक्रिन फंक्शन दोनों काम करती है। Now what is endocrine और what is exocrine? So endocrine के लिए जो होता है वो सिक्रेट करते हैं कोई भी सब्सटेंस को, सीधे आपको ब्लड स्ट्रीम में करती है। समझ में आ गया? एंडोक्रिन ग्लैंड जो है जो अंतःस्रावी है और बहिस्रावी, सो अंतःस्रावी और बहिस्रावी क्या हो गया, अंतःस्रावी जो है वो आपकी कोई भी सब्सटेंस को अगर डायरेक्ट आपके ब्लड स्ट्रीम में पहुंचाती है, और एक्सोक्रिन, एक्सो, एक्सोक्रिन ग्लैंड्स जो है वो सब्सटेंस को, अ, थ्रू डक्ट्स आपकी बॉडी में पहुंचाती है, है ना, बहिस्रावी जो है डक्ट्स के थ्रू पहुंचाती है। तो ये आपकी, ये कौन सी ग्लैंड है, तो ये पैनक्रियाज ग्लैंड है। आपको अगर एग्जाम्पल में देनी है सो ये ब्लड, ये एंडोक्रिन डायरेक्ट ब्लड में देती है, है ना, hormones are secreted to blood, और केमिकल प्रोड्यूस जो ग्लैंड के द्वारा होती है वो आपको स्किन सरफेस पे जाती है, केमिकल और डक्ट्स के थ्रू आपको फैलती है। क्लियर? अगला है कि which one of the following material contains calcium, कौन सा मटेरियल इसमें कैल्शियम है? सो सी, जिप्सम जो है ये इसकी होती है C O S O four into two H two dot two H two, दो मोल ऑफ वाटर, है ना। तो ये केमिकल फार्मूला है, तो यहाँ पे तो कैल्शियम है, तो पूछ रहा है कि which of the following materials contain calcium, तो आंसर तो यही हो गया। लेकिन अब बाकी हम देख लेते हैं कि कोरोंडम जो है वो उसका केमिकल फार्मूला होता है A L two O three, this is the aluminium oxide, ये आपको, आ, इसका कोरोंडम एल्युमिनियम ऑक्साइड है, ठीक है, तो इसका ए एल टू ओ थ्री हो गई। नहीं, टाल्क का क्या होगा, टाल्क जो होगा हाइड्रोसस, हा, हाइड्रस मैग्नीशियम सिलिकेट है, इसकी कैल्शियम फॉर, जो केमिकल फार्मूला होती है वो M G three S I four O ten O H twice, तो ये होती है टाल्क। और चाइना क्ले जो होती है वो होती है चाइना क्ले। चाइना क्ले का क्या हो जाएगा, it's a L two O three two two S I O two. आप देख रहे हैं कि किसी में भी आपको कैल्शियम नहीं है जिप्सम को छोड़ करके, तो आंसर क्या हो जाएगा, पूछ रहा है किसमें कैल्शियम है, तो जिप्सम आप लोग आंसर लिखेंगे, ठीक है, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा करेक्टली मैच नहीं है, तो सिल्वर ब्रोमाइड जो होती है वो होती है ए जी बी आर, और इसका यूज जो होता है वो होता है आपको फोटोग्राफी में, फोटोग्राफी में, है ना, तो ये आपको याद रखनी है। देन सिल्वर आयोडाइड जो है इसको क्लाउड सीडिंग में, आर्टिफिशियल रेन में या एंटीसेप्टिक के रूप में यूज किया जाता है। Milk of magnesia M G O H whole twice, इसको एंटासिड की तरह यूज करते हैं इंडाइजेशन को रिलीव करने के लिए। और lithium bicarbonate L I H C O three जो होती है वो आपको रियूमेटिज्म को ट्रीट करने में, गठिया का उपचार करने में इसका यूज होता है, ठीक है, समझ गए। इससे bipolar disorder, disorder, bipolar disorder में भी हेल्प करती है ये, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा आपका ए, क्योंकि सिल्वर ब्रोमाइड जो होता है फोटोग्राफी में हेल्पफुल होता है, ठीक है, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला है तुलसी का जो पौधा है उसमें औषधीय गुण है, मेडिसिनल वैल्यू है, किस कारण से? इनऑर्गेनिक एसिड है, ऑर्गेनिक है, तो ये तो सिंपल सा आंसर है कि फेनॉल्स एंड फ्लेवोनाइड होते हैं जिस कारण से तुलसी प्लांट में मेडिसिनल वैल्यूज होती है, है ना। इसमें एंटीवायरल प्रॉपर्टीज होती है, एंटीवायरल, एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज, ठीक है, एंड एंटी फंगल, ठीक है। सो रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन वगैरह में इसको यूज कर सकते हैं आप, है ना। तो इसमें फेनॉल्स एंड फ्लेवोनॉइड्स होती है, क्लियर, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला है कि what is true about ecosystem. Ecosystem क्या है और इकोसिस्टम के बारे में सही चीज़ क्या है। Primary consumer are the least dependent upon, primary consumer are out number product producer, producer are more than primary consumers, secondary consumers are the largest. तो देखो इसमें क्या होता है कि आपकी जो होती है पहले होती है प्रोड्यूसर्स, ग्रास वगैरह हो गई, फिर आती है प्राइमरी कंज्यूमर्स, है ना, तो ये सबसे ज़्यादा होती है, फिर प्राइमरी कंज्यूमर्स थोड़ा कम, फिर सेकेंडरी कंज्यूमर, है ना, जैसे ये हो गया तो ये थोड़ा कम होगा, देन फिर टर्शियरी कंज्यूमर और कम होगा, और क्वाटरनरी कंज्यूमर्स और ज़्यादा कम होगा। तो जैसे जैसे ऊपर जाएगा तो ये आपको संख्या कम होती है। तो आपकी जो क्वेश्चंस हैं कि प्राइमरी की producer are more than primary consumer, तो producer are more than primary consumer, ये बिल्कुल सही है, producers greater than primary consumer and primary consumer greater than secondary consumer, ठीक है, और सेकेंडरी कंज्यूमर टर्सरी कंज्यूमर से ज़्यादा है, और टर्सरी कंज्यूमर ज़्यादा है क्वाटनरी से। तो आपसे जो क्वेश्चन पूछा है उसमें यही है कि producer are more than primary consumer, so write down. और दे आर सेइंग कि secondary consumer the largest and most powerful. Largest कहाँ है सेकेंडरी कंज्यूमर, ठीक है, तो ये गलत हो गया। तो आपका आंसर कौन सा है, ये है producer are more than primary consumer. आपको होप सो समझ में आ गई होगी। अगला है कि विथ रेफरेंस टू यूट्रोफिकेशन के बारे में which of the following statement is correct, कौन सा सही है। It is phenomenon of nutrient enrichment of water body, बिल्कुल सही है। यूट्रोफिकेशन क्या होता है, एक प्रोसेस है जिसमें वाटर बॉडी जो है सो बहुत ज़्यादा ही इनरिच्ड विथ न्यूट्रिएंट्स होता है, बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स हो जाता है। तो इससे क्या होता है कि एल्गी, बहुत ज़्यादा एल्गी की प्रोडक्शन हो जाएगी, और एल्गी बहुत ज़्यादा होने से एल्गी, एल्गल बूम हो जाती है, एल्गी ब्लम जो आप लोग पढ़े हैं कि एल्गल ब्लम हो जाती है। तो बहुत सारी एल्गी और माइक्रोफाइट्स जब प्रोडक्शन हो जाती है तो आपको क्या होता है, ऑक्सीजन डिप्लेट्स कम कर देती है, डिजॉल्व ऑक्सीजन ऑफ वाटर में जो ऑक्सीजन लेवल है उसको कम कर देती है, ठीक है। तो ये दोनों आपका सही है यूट्रोफिकेशन। ये आपको देख सकते हैं इसमें यूट्रोफिकेशन क्या है। जैसे मान लीजिए कि आपका फर्टिलाइज़र वगैरह ये सब चीज़ें से यहाँ पे चली जाती है, नाइट्रोजन फॉस्फोरस वैसे बारिश से चली जाती है, तो वहाँ पे क्या होती है, इनरिचमेंट हो जाती है, है ना। तो बहुत सारे एल्गी वगैरह सब आ जाती है जिससे एल्गल, एल्गी बूम वाली, ब्लम वाली सिचुएशन आ जाती है और इससे ऑक्सीजन कम हो जाएगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा है कि the environment modified by human activities, ये पूछा था 2018 में इस टाइप का क्वेश्चन। तो वो मानव गतिविधियों से पर्यावरण का परिवर्तन जो होता है उसको क्या बोलते हैं, तो ये एंथ्रोपोजेनिक एनवायरनमेंट बोलते हैं, है ना। कि अगर ह्यूमन एक्टिविटीज़ से कुछ मॉडिफाइड हो रहा है तो उसको एंथ्रोपोजेनिक एनवायरनमेंट बोलेंगे, मैन मेड, है ना। और नेचुरल एनवायरनमेंट क्या हो गया, जैसे अर्थ हो गया, ऑल जितनी भी लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स हैं वो सारे air, water, land, plants, animal सब ये नेचुरल एनवायरनमेंट में आ जाती है। अर्बन एनवायरनमेंट क्या हो गया, अर्बन एरिया का जो इकोसिस्टम होता है, है ना, तो वो आपको हो जाती है अर्बन एनवायरनमेंट, ठीक है। तो ये सारी हैं, ये एक्सप्लेनेशन में लिखी हुई है। अगला है, देखो डाइवर्सिटी पे 2018 में भी क्वेश्चन पूछी थी, इसमें भी पूछा है। पूछ रहा है कि कौन सा सही नहीं है। सो पहले तो डाइवर्सिटी हमने बात किया था, तीन तरह की diversity, genetic diversity, species diversity, ecosystem diversity, है ना। विद इन स्पेसीज अगर जीन का डाइवर्सिटी होगी तो जेनेटिक डाइवर्सिटी हो गया। अगर मान लीजिए कि स्पेसीज की डाइवर्सिटी होगी, बहुत ज़्यादा स्पेसीज होगी पर्टिकुलर एरिया में तो स्पेसी डाइवर्सिटी हो जाएगी। इकोसिस्टम डाइवर्सिटी है तो उसमें क्या हो जाएगा कि बहुत एक जगह पे, एक पर्टिकुलर एरिया में बहुत तरह की इकोसिस्टम है, जैसे वाटर वाला भी है, पानी वाला भी है, तो ये हो जाएगा। नाउ क्वेश्चन ये है कि species diversity increases from equator, तो आप बताओ ज़्यादा स्पेसीज कहाँ पे होंगी। स्पेसीज डाइवर्सिटी मतलब कि पर्टिकुलर एरिया में स्पेसीज डिफरेंट डिफरेंट टाइप की स्पेसीज होगी, तो ये कहाँ पे होगी सबसे ज़्यादा। तो species diversity decreases from equator towards pole, तो इक्वेटर से पोल की तरफ डिक्रीज करती है। तो ये पूछा है इंक्रीजेज फ्रॉम इक्वेटर, तो ये गलत हो गया, है ना। तो ये जो आपकी है वो डिक्रीज करती है, मतलब यहाँ पे ज़्यादा है और यहाँ पे बहुत कम होगी क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंडा है पोल पे, ठीक है। और the tropic harbour more species than temperate and polar, tropic harbour are more species than temperate area, ये भी सही है। तो ट्रॉपिकल, ट्रॉपिक्स में जो है ना वो ज़्यादा स्पेसीज है टेम्परेट से, ठीक है। जैसे कोलंबिया जो है इक्वेटर पे है, तो कोलंबिया इक्वेटर पे है तो वहाँ पे क्या है, को-, कोलंबिया इक्वेटर पे है तो वहाँ पे 1400 वर्ड के स्पेसीज है, बट न्यूयॉर्क में 105 है, ठीक है। और इंडिया में अराउंड 1200 है, ग्रीनलैंड में मात्र 56 स्पेसीज है। तो ये आप इससे समझ सकते हो कि कैसे कैसे स्पेसीज की वेरिएशन हो रही है, ठीक है ना। और ये सही है कि सबसे ज़्यादा जो बायोडाइवर्सिटी है वो अमे-, अमेजन की जंगल में है, टेम्परेट से टुवर्ड्स पोल, है ना। तो देख लो आप ये दोनों हैं, तो इस दोनों में ऑप्शन कौन होंगे, species diversity decreases from the equator towards pole, क्योंकि पोल पे बहुत ज़्यादा ठंड है। आप ये पूरी है, और तो 2018 की पार्ट 3 में we discuss this. Which one of the following is the well known example of bio indicator, air pollution की बायो इंडिकेटर। नाउ जो बायो इंडिकेटर्स होते हैं, देखो बायो इंडिकेटर्स जो होते हैं वो एनिमल बायो इंडिकेटर होते हैं, कुछ एनिमल भी हैं, देन फिर, अ, प्लैंक्टोनिक बायो इंडिकेटर होते हैं, देन माइक्रोबियल इंडिकेटर होते हैं bio indicator, and plant bio indicator होती है। सो, अगर प्लांट बायो इंडिकेटर का एग्जांपल देंगे तो लीचेन हो गई, लाइकेंस, लाइकेंस हो गई, देन, uh, माइक्रोबियल में कुछ साइनोबैक्टीरिया है, फंगी है, ये सब भी इंडिकेटर है, बैक्टीरिया है। देन यहाँ पे अगर बात करें तो जू प्लैंकटन एंड फाइटोप्लैंकटन। देन यहाँ पे अगर बात करें एनिमल में तो फ्रॉग्स हो गए and then aquatic animals, these are the bio indicator. तो ये पूछ रहे हैं कि कौन सा एग्जाम्पल है, तो lichen is an example of, uh, जो प्लांट है, है ना, वो आपको एयर पॉल्यूशन का इंडिकेटर है, ठीक है। ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है कि which of the following is not correctly, कौन सा करेक्टली मैच नहीं है। तो व्हाट इज डीसैलिनेशन, ये मिनरल कंपोनेंट को सलाइन वाटर से निकालने की विधि को डीसैलिनेशन कहते हैं। तो डीसैलिनेशन में तो ये सही है, सी वाटर सलाइन वाटर से। Then reverse osmosis, reverse osmosis से क्या होता है कि वाटर की प्योरिफिकेशन होती है, तो पीने वाली पानी बन जाती है, पोर्टेबल वाटर मतलब पीने वाली पेयजल, है ना। तो यहाँ पे ये हो गया। देन डीनेचुरेशन जो होती है, डीनेचुरेशन होती है जो टर्सरी स्ट्रक्चर प्रोटीन की हो, प्रोटीन मॉलिक्यूल्स की होती है, उसको डिस्ट्रक्ट करके और formation of random polypeptide chain, so protein से रिलेटेड है डीनेचुरेशन। एंड पास्चराइजेशन टी से रिलेटेड नहीं है, ये होती है कोई भी जो, अ, पैकेज फूड या नॉन पैकेज फूड है, जैसे मिल्क हो गया, फ्रूट जूस हो गया, इसको क्या किया जाता है, लेस देन 100 डिग्री सेल्सियस पे क्या करता है आपको, अ, गर्म की जाती है टू एलिमिनेट सम पैथोजेंस और उसकी सेल्फ लाइफ को इंक्रीज करने के लिए। सो ये टी से नहीं रिलेटेड है, पास्चराइजेशन आपको मिल्क से आप लिख सकते हैं या कोई भी पैकेज या नॉन पैकेज फ्रूट से। तो आंसर क्या हो जाएगा, डी। ये एक्सप्लेनेशन है।
अगला है कि which of the following is an example of herbicide. Herbicide क्या है? शाकनाशक पूछा जा रहा है कि सोडियम क्लोरेट है कि पोटासियम परमैंगनेट है कि ब्लीचिंग पाउडर है कि none of the above. So sodium chlorate जो होगा वो हर्बिसाइड होता है। हर्बिसाइड को हम लोग बोलते हैं वीड किलर्स, ठीक है ना। तो ये चीज़ें हैं। देन ब्लीचिंग पाउडर आपको पता है कि गंदे कपड़े को धोने में काम आता है, लॉन्ड्री वाले यूज करते हैं इसको। पोटासियम परमैंगनेट जो होती है वो आपको केमिकल इंडस्ट्री में, लेबोरेटरीज में यूज होती है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह। और इसको मेडिकेशन जो आपको ये है डर्मेटिस जो है, दीमक उमक जो है, घाव को साफ, क्लीनिंग वाउंड्स, ये सारी चीज़ों में पोटासियम परमैंगनेट की यूज होती है, ठीक है। ये explanation. The gas which is emitted in the paddy fields increase the earth. देखो अब 2018 में भी पूछा था और ये फिर से पूछा कि कौन सी गैस धान के खेत से उत्सर्जित होती है और वो गैस भूमि के तापमान में वृद्धि करती है। तो ये आप सबको पता है कि मीथेन और 20% जो होगा टोटल मीथेन जो है सो पैडी फील्ड से जनरेट होती है। टोटल जितनी भी मीथेन की इमिशन होती है उसमें 20% पैडी फील्ड से होती है। क्लियर। अगला है at which of the following places is the secretariat of the International Solar Alliance का लोकेटेड है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस फ्रांस और इंडिया ने मिलकर के इफोर्ट से ये बना था इंटरनेशनल सोलर अलायंस, और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने इसको ऑब्जर्वर स्टेटस भी दे दिया है, ठीक है। और इसमें टोटल 106 है। यूनाइटेड नेशन में जितनी भी कंट्री है वो इसमें एलिजिबल है ज्वाइन करने के लिए। तो ये आपको इन्होंने जो आईएसए फ्रेमवर्क एग्रीमेंट है उसको साइन किया है। और इसमें जो है कि कोलेबरेटिव साथ साथ में एफोर्ट लगाना है आपको सोलर एनर्जी टेक्नोलॉजी वगैरह के लिए, है ना। इसकी हेडक्वार्टर है आपको गुड़गांव इंडिया में, ठीक है। ये एक्सप्लेनेशन है। अगला है कि the first union territory of India to run, पहला यूनियन टेरिटरी कौन है जो 100% सोलर एनर्जी से रन होती है? सो ये दीव है जो आपको इंडिया का पहला यूनियन टेरिटरी है जो 100% सोलर एनर्जी से, पावर एनर्जी से चलती है। लेकिन आपको एक चीज़ और याद रखनी है कि 2019 में भारत सरकार ने मर्ज किया था UTs of Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu को एक सिंगल यूटी बनाया था। तो ये भी याद एक दीव से याद आप रखना, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है कि असर्शन रीजन है कि there is a positive relation between human development index and sustainable development goal ranking of Indian state, ठीक है। दूसरा है कि the underlying dimension of SDG targeted closely related to education and health aspect. अब ये बोल रहा है कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, तो इस पर क्वेश्चन पहले भी आई है 2018 में। नाउ ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में क्या होता है कि आपकी तीन है, long and healthy life, being knowledgeable, having a decent standard of living, ये हम लोगों ने 2018 वाले क्वेश्चन में की हुई है। तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स वैसे निकलती है और वो तीनों का ज्योमेट्रिक मीन करते हैं हर तीनों डायमेंशन के, ये हमने पढ़ा था।
अब इसमें क्या है कि अभी जो अगर आप सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इंडिया के रैंकिंग की बात करोगे तो वो भी बात करती है कि जो तेरह गोल है उस पर रैंक कौन सी स्टेट की आती है, है ना। तो तेरह रोल में तेरह जो नीति आयोग निकालती है, नीति आयोग एक S D G India goal index निकालती है इंडियन स्टेट का, उसमें हर तेरह पे आपको कौन टॉप स्टेट किया है। जैसे अगर बात करें नो पॉवर्टी पे तमिलनाडु, जीरो हंगर पे केरला टॉप किया था। जो फर्स्ट एस डी जी गोल है नो पॉवर्टी उस पर तमिलनाडु, सेकंड वाली जो है जीरो हंगर उस पर केरला, देन क्लाइमेट एक्शन थर्टीन जो एस डी जी गोल है उसमें उड़ीसा, लाइफ बिलो वाटर चौदहवा जो गोल है उस पर उड़ीसा। तो ये दोनों एक दूसरे से रिलेटेड है, बिल्कुल सही है। और जो एस डी जी टारगेट है उसमें एजुकेशन और हेल्थ एस्पेक्ट भी है। बिल्कुल आपको पता होगा कि जो आपको गुड हेल्थ एंड वेलबींग जो है वो आपको थर्ड गोल है और क्वालिटी एजुकेशन जो है सो फोर्थ गोल है। तो आपकी दोनों जो है सो सही है और दोनों क्योंकि एक दूसरे रिलेटेड है तो आपको एसर्शन रीजन दोनों सही होगी। आप देख लीजिए जो S D G India index निकालती है नीति आयोग, उसमें ये सारी चीज़ें हैं। और ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में भी long and healthy life, living knowledgeable और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग की बात की है। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया होगा। अगला क्या है कि मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स। तो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स ये रिलीज करती है यूनाइटेड नेशनल यूएनडीपी करती है और यूएनडीपी के साथ में ऑक्सफोर्ड पॉवर्टी, ठीक है, और Oxford poverty and human development initiative O P H I, ये दोनों मिलकर के रिलीज करती है। और इसकी भी जो डायमेंशन होती है ना वो हेल्थ, एजुकेशन और लिविंग स्टैंडर्ड होती है। तो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स का भी यही होता है। आप देख सकते हैं health, education, standard of living, indicator, nutrition, child mortality, years in schooling, school attendance, cooking fuel, sanitation, drinking water, electricity, housing, assets, और यहाँ पे intensity of poverty, head count ratio, ये पॉवर्टी मेजर्स के लिए हैं। So multi dimensional poverty index ऐसे निकलती है। अगला है कि arrange the following events in chronological order. So wild life protection act कब आई थी? So it comes in 1972 to protect plant and animal species को प्रोटेक्ट करने के लिए एक्ट आई थी। देन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट 2002 में आई थी, ये बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को कंजर्व करने के लिए है और जो फेयर एंड इक्विटेबल शेयरिंग जो बेनिफिट होगी उससे बायोलॉजिकल रिसोर्सेज से उसको आपको इक्विटेबल शेयर करनी है सबके साथ, वो उसके बारे में है। देन प्रोजेक्ट टाइगर हम लोगों ने पढ़ा था 1973 में आई थी बंगाल टाइगर को प्रोजेक्ट करने के लिए, और प्रोजेक्ट एलिफेंट जो है सो 1992 में आई थी government of India ministry of environment and forest से, जिसमें कि फाइनेंशियल और टेक्निकल सपोर्ट देनी थी वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट एफर्ट्स जो स्टेट कर रही है उसको, है ना।
क्लियर? तो इसमें क्या होगा, आपकी हो जाएगी first, then three, then four, then two. So B answer हो जाएगा, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला है कि under the civil registration system it is legally mandatory to register birth and death events within कितने दिन के अंदर में सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम में आपको बर्थ और डेथ रेट को रजिस्टर करनी पड़ेगी। तो ये 21 दिन के अंदर में करनी पड़ती है, जो इवेंट होती है वो टुक प्लेस होती है उसके 21 दिन में। ये आपको register of death birth and death act ये 1969 में लिखा हुआ है कि मैंडेटरी है कि बर्थ और डेथ के में जब होती है उसके 21 दिन के अंदर आपको रजिस्टर करानी है, ठीक है। अब सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम जो होगा इसको मतलब आपको birth and death registration system ही बोलते हैं। सबसे पहले 1886 में ये central birth death and marriage registration act pass हुआ था, जिसमें था कि रजिस्ट्रेशन करना था जितने भी ब्रिटिश इंडिया में जितने भी लोग थे उनको, ठीक है। ये और अभी जो है 1969 में ये प्रोविज़न है कि 21 दिन के अंदर में रजिस्टर करना है। तो सबसे पहले 1886 में आई थी। अगला क्वेश्चन है कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे जो 5 है उसमें क्या-क्या नहीं है। तो आपको पता है कि नेशनल, पहला जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे हुई थी वो 1992 से 1993 में हुई थी और पांचवा जो थी वो 2019 से 2020 में थी। और ये नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे है वो आपको सर्वे कंडक्ट कराती है सैंपल्स लेकर के पूरे इंडिया में। Ministry of health and family welfare जो है सो इसको ये कराती है और इन्होंने डेजिग्नेट किया है international institute for population science जो मुंबई में है उसको नोडल एजेंसी कि आप हमको टेक्निकल गाइड इस सर्वे का टेक्निकल गाइडेंस वगैरह देंगे, है ना। क्लियर? तो ये बात करती हैं फर्टिलिटी पे, इन्फेंट एंड चाइल्ड मोर्टेलिटी पे, तो हेल्थ पे, रिप्रोडक्टिव हेल्थ, न्यूट्रिशन, एनीमिया, है ना। तो इन्होंने जो डिजीज कंसीडर की थी वो हाई ब्लड प्रेशर कंसीडर की थी, रजिस्ट्रेशन ऑफ डेथ तो बिल्कुल, और इसमें जो है डायबिटीज़ को कंसीडर किया था, but they did not consider H I V test. तो बोला कि कौन सा कंसीडर नहीं कर रहे थे, तो that's a H I V test. बाकी आपको एक्सप्लेनेशन में सारी डिटेल दी हुई है। अगला है कि जो कुजेंस कर्व है, है ना, shows the relationship between per capita GDP and environmental loss. तो इसकी कुजेन कर्व की बता दिया कि कुजेन कर्व क्या होता है कि इसमें पर कैपिटा जीडीपी है ना और इन्वायरमेंटल लॉस कितना है वो बताना है, है ना, कि इन्वायरमेंटल क्वालिटी और इकोनॉमिक डेवलपमेंट के रिलेशन बताता है। तो इसमें कौन सी इसकी ये शेप है, तो ये आपको इन्वर्टेड उल्टा यू शेप है। So this is right answer, ठीक है। तो इसमें है कि इन्वायरमेंटल इश्यूज वर्सन इनिशियली, पहले तो वर्स होती है विथ इकोनॉमिक ग्रोथ, जब इकोनॉमिक ग्रोथ होगी तो, but improve after certain income threshold, जब फिर थोड़ा इनकम जब परफेक्ट हो जाती है तो उसके बाद वो डिक्रीज करने लगती है। तो ये कुजेंस ने बताया था। अगला है कि sustainable development is important for wellbeing of human society, और sustainable development is a kind of development that meets the needs of the present without comprising. अब देख लो 2018 में सेम लाइन पूछा था कि इसको क्या बोलते हैं, ठीक है। So this is the sustainable development, और बिल्कुल सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो है सो बहुत ज़रूरी है पूरी ह्यूमन सोसाइटी के वेलबीइंग के लिए, ठीक है। सो सतत विकास, सो दोनों सही है आपका, so both A and R are true.
ये 2018 की क्वेश्चन थी। Which of the following direct benefit transfer has been recognise as genius book, है ना, Guinness world Guinness book of world record में विश्व का सबसे बड़ा डायरेक्ट बेनिफिट स्कीम कौन सा है भाई? एमजी नरेगा, पहल, एनएसपी। सो ये पहल है LPG direct benefit transfer of LPG Pahal scheme. इसको Guinness world book of world record में largest cash transfer programme in in terms of number of household में दिया गया है। और एमजी नरेगा के बारे में हम लोग 2018 में बहुत बात की है। एनएसएपी जो है नेशनल सोशल असिस्टेंस प्रोग्राम है, ये आपको जैसे विधवा हो गई, जो एल्ड एल्डर पर्सन है, डिजेबल पर्सन है, है ना, उनको जो प्राइमरी ब्रेड विनर होते हैं उनकी डेथ हो गई तो उनको बी बीपीएल वाले लोगों को, तो उनको ये आपको सहायता देती है national social assistance programme. Bread winner मतलब जो कमाते हैं, जो कमाई का साथ, जो पर्सन के कमाई से घर चलता है। तो आंसर यहाँ पे पहल लिख दो, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला है कि with reference to the national food security act which of the following statement is correct. National food security act 2013 में आई थी और 2013 में आई थी तो इनमें था कि 75% रूरल पॉपुलेशन को कवर करती है और 50% अर्बन पॉपुलेशन को सब्सिडाइज फूड ग्रेन देती है और पर पर्सन पर पर्सन 5 के जी फूड ग्रेन देती है और per month per person per month 5 K G food grain तीन रुपये, रुपीज़ तीन रुपये, दो रुपये और एक रुपये पर के जी, तीन रुपये राइस, दो रुपये व्हीट और कोर्स ग्रेन जो होती है वो एक रुपये है ना। अंत्योदय अन्न योजना इसी में है, उसमें क्या है कि पैंतीस के जी फूड ग्रेन, पैंतीस के जी food grain per household per month, हर मंथ पैंतीस के जी दे देंगे। इसमें पाँच के जी पर पर्सन और इसमें ये है। देन फिर इसमें क्या है कि छः से चौदह वर्ष की जो है, है ना, छः से चौदह वर्ष की छः छः मंथ से चौदह साल के बच्चे के लिए, है ना, आ, मील्स देनी है, जिसमें मिड डे मील स्कीम आ गया, इंटीग्रेटेड आईसीडीएस आ गया, तो ये भी है आपको, आईसीडीएस हो गई, मिड डे मील हो गई। तो छः से प्रेग्नेंट वीमेन और lactating mothers and childrens of the age of छः महीना से चौदह वर्ष तक के लिए न्यूट्रिशनल भी आपको न्यूट्रिशन भी देनी है, है ना। देन फिर जो प्रेग्नेंट वीमेन है उसको छः हज़ार रुपये भी मैटरनिटी बेनिफिट में देनी है। फिर जो एल्डेस्ट वीमेन होगी अठारह या उससे ऊपर की, उसको हेड ऑफ the house hold माना जाएगा, तो ये भी सही है। और इसमें क्या है कि फूड सिक्योरिटी अलाउंस भी है बेनिफिशरी को, अगर आपको फूड ग्रेन्स नहीं मिल रही है, मील्स नहीं मिल रही है, तो आपको फूड सिक्योरिटी अलाउंस देनी है गवर्नमेंट को। सो तो ये वन टू थ्री तीनों सही है इसमें, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला है कि with reference to the measure of tenancy reforms India which state. Tenancy reforms है कि टेनेंट का रिफॉर्म्स थी, है ना, to control the rent. Rent आप देखते हैं बहुत जगह कोई रेंट का कंट्रोल नहीं है, ठीक है ना, और टेनेंट्स को कुछ राइट देना है ना, ओनरशिप राइट किस देना है, है ना, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो इसकी जो मेन ऑब्जेक्टिव थी रेगुलेशन ऑफ रेंट, है ना, फेयर रेंट होनी चाहिए, सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर कि भाई ग्यारह महीने हैं, आपको ग्यारह महीने तक हटा नहीं सकते हो, तो ये सारी जो है, और ओनरशिप ऑन टेनेंट्स, है ना, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये आपको तीनों जो है सो इसकी टेनेंसी रिफॉर्म्स की ऑब्जेक्टिव थी। ये एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है कि with reference to the function of public sector India which of the following statement is correct. Public sector जो इंडिया में है उसका काम क्या है? सो पब्लिक सेक्टर जो है पब्लिक यूटिलिटी रिसोर्स है ना प्रोवाइड करती है, social economic overhead capital provide बन, बनाती है, बैलेंस रीजनल सेक्टर ग्रोथ को बैलेंस करती है और इग्लेटेरियन गोल्स को, समतावादी लक्ष्य को आगे बढ़ाती है। Now what is public sector? So public sector works for the welfare of the public, है ना, और overall development of the country के लिए जो काम करता है, वेलफेयर, पब्लिक के वेलफेयर के लिए जो वर्क करता है, दैट्स अ पब्लिक सेक्टर, है ना। और इसकी ऑब्जेक्टिव ये है पब्लिक सेक्टर की कि इंडस्ट्रियलाइजेशन को प्रमोट करनी है, एम्प्लॉयमेंट को जनरेट करनी है, इंफ्रास्ट्रक्चर बनानी है, एक्सपोर्ट को प्रमोट करनी है, मतलब यूटिलिटी तो रिसोर्सेज देनी ही है, then social economic overhead capital भी बनानी है, फिर आपको जो इंफ्रास्ट्रक्चर हो गई, देन फिर रीजनल और सेक्टर ग्रोथ को भी बैलेंस करनी है, है ना, फिर इग्लेटेरियन गोल को भी परस्यू करनी है। तो ये सारी जो होंगी वो आपकी गोल हो जाएंगी पब्लिक सेक्टर इंडिया की। ये एक्सप्लेनेशन है। स्वेज कैनाल रीजन में बोल रहा है कि नॉर्थ से साउथ डायरेक्शन में एक लेक का बात बता दो, तो इसमें आपको ज़्यादा नहीं सोचना है, आप देख लो यहाँ पे लेक मंजाला है, नॉर्थ से साउथ में पूछ रहे हैं, सो नॉर्थ से साउथ में पूछेंगे तो आपको ये नॉर्थ है और ये साउथ है, तो लेक मंजाला है। लेक मंजाला के बाद आपको, लेक मंजाला के बाद लेक कौन सा है इसमें, लेक तिमसा है, फिर ग्रेट बीटर लेक है, फिर ग्रेट बीटर लेक हो गई, फिर लिटिल बीटर लेक हो गई, ग्रेट बीटर हो गई और यहाँ पे लिटिल बीटर लेक है, ठीक है। तो ये आपको सारा जो है सो आपका आंसर हो गई। तो Manzala, then lake Timsah, bitter lake और लिटिल बीटर लेक, ठीक है। तो ये आपकी आंसर हो जाएगी दिस वन। तो ये आपको याद रखनी है, मेडिटेरेनियन सी में जाती है, पोर्ट सैद है ना, ये सब बात हम चुक कर चुके हैं, नील, अलेक्जेंड्रिया पोर्ट वगैरह यहाँ पे है, ये सब बात कर चुके हैं। टेलीग्राफिक प्लेटू किसका पार्ट है? सो टेलीग्राफिक प्लेटू जो है नॉर्थ अटलांटिक रीजन का पार्ट है, है ना, रीजन ऑफ नॉर्थ अटलांटिक, और ये फ्लैट है एकदम, है ना, और टेलीग्राफिक प्लेटू में आपको नॉर्थ अटलांटिक की पार्ट है, तो ये आंसर हो गई। और इसमें क्या है कि ओशियानिक क्रस्ट भी है, जो रेकाजान्स रीच है यहाँ पे, जो मिड अटलांटिक रिज का रीज का नॉर्थन ब्रांच है, तो आप ये याद रखिए टेलीग्राफिक प्लेटू जो होगा फ्लैट है और नॉर्थ अटलांटिक का पार्ट है, ठीक है। बाकी एक्सप्लेनेशन में आपको दी हुई है। अगला है कि ट्रॉपिकल साइक्लोन के डिफरेंट डिफरेंट नेम दिए हुए हैं और कंट्री दिया हुआ है, ठीक है। सो विली विली जो है वो ऑस्ट्रेलिया की है, विली विली ऑस्ट्रेलिया की है। देन ताइफू जो है ये आपको जापान की है, और uh, ये बैग्यू जो तो आप देख रहे हैं वो आपको फिलीपींस की है। ह्यूरिकेन्स जो है सो आपको कैरेबियन सी में होती है, तो यूएसए की है, ठीक है। तो ये आपके आंसर जो हो जाएगी दिस वन। और भी आप याद रखोगे अगर तो आप याद रखो, ट्रॉपिकल इंडियन ओशन में ट्रॉपिकल साइक्लोन है, टोरांडो जो है सो यूएसए में है, तो आप ये भी याद, टाइफून जो है सो चाइना सी में है, ये हम टाइफून पे बात भी किए थे, टाइफून, ह्यूरिकेन और ट्रॉपिकल साइक्लोन हम लोग पहले भी बात किए हैं, ठीक है, ये एक्सप्लेनेशन है।
अगला है कि which one of the following cities not located in Trans Siberian rail route पे कौन सी सिटी लोकेटेड नहीं है? तो ट्रांस साइबेरियन रेलवे जो है वो अट्ठारह सौ इक्यानवे से 1916 के बीच में बनी थी और ये लॉन्गेस्ट रेलवे है, longest railway in the world, world में सबसे बड़ी है। और इसमें क्या है कि ये जाती है कहाँ से? मॉस्को से प्योंगयांग, ठीक है। तो ये आप इतना याद रखेंगे और इसकी अभी और भी जा रही है, है ना। तो अब इसमें आप याद रखें, इसमें कोई भी सही नहीं है, है ना। अब देखते हैं इसमें कौन-कौन सी है। अगर आप इसमें देख पा रहे होंगे तो ये मॉस्को है और मॉस्को से जाती है ये, है ना। तो इसमें अगर आप बात करते हैं तो कौन-कौन सी चीज़ दिख रही है आपको? ओमस्क करके है, ओमस्क आपके ऑप्शन में है, सो ओमस्क दिख रहा है आपको। देन सोची दिख रही है क्या? सोची, कजान, कजान देखो कजान ना यहाँ पे है तो कजान होगा नहीं, कजान इस रूट पे नहीं है तो कजान नहीं होगा, तो ए तो नहीं होगा। इसके बाद तोमस्क जो है, तो ओमस्क तो हमारा हो गया, ठीक है। इसके बाद आप देखो अगर तो चीता, चीता यहाँ पे दिख रहा है तो चीता भी होगा, तो ओमस्क तो रूट पे है ही, चीता भी रूट पे है, लेकिन सोची रूट पे नहीं है, ना ही सोची रूट पे है और ना ही कजान रूट पे है। तो आंसर दोनों होगा, इसलिए इसमें अगर नॉट लोकेटेड पूछ रहा है तो दोनों होगा, तो इसलिए इस आंसर को यूपीपीसीएस ने हटा दिया था। तो आपको सोची एंड कजान दोनों होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि which of the following is not correct. Wind की बात है, कौन सी विंड है? देखो डिजर्ट पूछ चुका है, विंड पूछ चुका है, देन फिर आपको साइक्लोन पूछ चुका है, है ना। तो सेंटा एना है, हबूब है, यामो है, मिस्ट्रल है, ठीक है। सो इसमें दो तरह की विंड होती है, one is the cold wind और one is the warm wind. जैसे मिस्ट्रल जो है, मिस्ट्रल जो है वो आपको होती है कोल्ड विंड, और मिस्ट्रल जो कोल्ड विंड है वो मिस्ट्रल कोल्ड विंड आपको कहाँ पे है? ये आपको साउदर्न फ्रांस में आपको मिस्ट्रल वाली है, तो ये आपको पहले ही हो गई, ये कोल्ड विंड है, ये ऑस्ट्रेलिया में नहीं होगा, ठीक है। इसके बाद यमो जो है वो वार्म विंड है और ये जापान में है। हबूब जो है ये सूडान में है, और सेंटा एना जो है वो यूएसए में हॉट एंड ड्राई है, ठीक है। बाकी और जो तो आंसर तो ये हो गई। बाकी आपको मैंने कोल्ड वाइन, पैम्पेरो, बोरा, ये सारी मिस्ट्रल, देव फोन है, चिनुक है, वार्म, जोंडा है, लू है, इंडिया में है ना, सिरोको है। आप देख रहे हैं सारे चिनुक जो है यूएसए में हो गया आपको, ब्रैक ब्रिक फील्डर है, है ना। देन फिर आपको साउदर्ली है, काराबुरान, बुरान, है ना, मिस्ट्रल, फोन, बोरा, सिरोको, हरमेटन, डॉक्टर विंड भी है, बर्ग है, ये सब हबूब है ना, खमसीन, पंपेरो, ये सारी आपको दी हुई है। क्लियर।
तो ये आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है कि कोल फील्ड्स और लोकेटेड कहाँ कहाँ है। सो कोल फील्ड में अगर बात करें तो अगर हम लोग लोकेशन देखें कोल फील्ड की तो तालचिल, कर्णरूपा, सिंगरौली और सिंगरेनी। देखो अगर आप सिंगरौली यहाँ पे हैं, सिंगरौली, देन तालचर यहाँ पे है, ये तालचर कहाँ पे हो गई, उड़ीसा में हो गई, है ना। और सिंगरेनी कहाँ पे हो गई, आपको आंध्र प्रदेश में हो जाती है, है ना, सिंगरेनी, ठीक है। तो तालचर उड़ीसा में है और तालचर में कौन सा है, तालचर में आपको ये दिया है क्या, आपको तालचर में महानदी वैली हो जाएगी, महानदी उड़ीसा में है तो इसको कर देते हैं। देन सिंगरेनी जो है, सिंगरेनी, सिंगरेनी जो हो जाएगी वो आपको गोदावरी वैली में साउथ में है। और ये जो सिंगरेली है, सिंगरेली जो होगी वो आपको सोन वैली में हो जाएगी, सिंगरेली सोन वैली में। देखो सिंगरेली जो है यहाँ पे ये सोन वैली होगा यहाँ पे है, है ना। और सिंगरेनी जो है ये साउथ में है तो दामोदर वैली हो गई आपकी, ये उड़ीसा हो गया, उड़ीसा में महानदी वैली हो गई। और आपकी बनती है एक बचती है दामोदर वैली में, एक है आपको दामोदर वैली में, एक है आपको कर्णपुरा, तो कर्णपुरा जो है सो आपको दामोदर वैली में होती है, ठीक है। सो कर्णपुरा दामोदर वैली में, तो इसके आंसर जो हो जाएंगी सो ये हो जाएगी कर्णपुरा दामोदर वैली में, ठीक है। सो बी का वन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि which one of the following peak is not located in India. कौन सी पीक जो है इंडिया में लोकेटेड है? तो जितनी भी पीक दी हुई है आपको, ये आपको हिमालयन पीक दी हुई है। से गुरला मंधावा जो है, गुरला मंधाता जो है ये आपको आ, नहीं है इंडिया में। गुरला मंधाता जो है सो ये आपको नेपाल में आती है, गुरला मंधाता। नामचा बरवा, कामेत और नंगा पर्वत ये सब इंडिया में है, है ना। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे नामचा बरवा है, नामचा बरवा है। देन आपको दूसरा क्या है इसमें, आ, कामेट है। कामेट कहाँ पे दिख रहा है आपको, कामेट यहाँ पे है। और गुरला मंधाता आपको इधर है, है ना। देन आपको गुरला मंधाता देखो यहाँ पे है, गुरला मंधाता ये अपने यहाँ नहीं है, ठीक है, गुरला मंधाता। देन फिर आपको क्या था, नंगा पर्वत, सो नंगा पर्वत यहाँ पे है, ठीक है। सो आप देख सकते हो ये नंगा पर्वत हो गया, कामेट हो गया, ये नामचा बरवा हो गया और ये गुरला मंधाता हो गया। तो गुरला मंधाता अपना, गुरला मंधाता यहाँ पे है, सो गुरला मंधाता जो है सो वो इंडिया में नहीं है। देख रहे हो ना, नामचा वर्मा जो है ये आपको अरुणाचल में है, अरुणाचल प्रदेश में, बट चाइना में भी, चाइना में नामचा बरवा भी है, है ना। तो ये आप याद रखना, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है कि the winter rains caused by the western disturbance in north western plain of India gradually, तो विंटर रेन जो है सो डिक्रीज कैसे करती है वो पूछ रहा है। देखो जनरली रेनफॉल जो डिक्रीज करती है वो ईस्ट टू वेस्ट करती है, तो east to west northern India में करती है। तो विंटर रेन कहाँ पे ज़्यादा होती है, तो विंटर रेन जो होती है वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के कारण वो होती है तमिलनाडु और केरला में। तो ये जो विंटर रेन होती है वो तमिलनाडु एंड केरला में होती है। सो ठीक है, और वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के कारण होती है। तो ये डिक्रीज कहाँ से करती है? तो ये ईस्ट टू वेस्ट में आपको नॉर्दर्न प्लेन में है, तो साउदर्न प्लेन में it decreases from the west to east, ठीक है। सो ये वेस्ट टू ईस्ट करती है, ठीक है, समझ गए। जैसे जैसे अगर वेस्ट टू ईस्ट जाती है तो ग्रेजुअली इफेक्टिवनेस जो है इसका मतलब कम होता जाता है, ठीक है। Western disturbance is extra tropical storm है जो मेडिटेरेनियन रीजन में स्टार्ट होती है और वो सडन विंटर रेन लाती है north western part of Indian subcontinent में। ये अक्टूबर से दिसंबर तक में ये होती है तमिलनाडु एंड केरला में, ठीक है, वेस्ट टू ईस्ट, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला है, in which of the following river the upper course contain fresh water but saline water following the lower part. मतलब शुरू में तो फ्रेश वाटर है बट बाद में सलाइन वाटर है। तो लूनी रिवर है, लूनी रिवर जो थार डिजर्ट में फ्लो करती है, ये आपको लूनी रिवर जो है इनिशिएट करती है पुष्कर वैली से, है ना, पुष्कर वैली से शुरू होती है अरावली रेंज में अजमेर से, और ये आपको थार डिजर्ट को पास करके रन ऑफ कच्छ गुजरात में मिलती है, रन ऑफ कच्छ गुजरात में। तो यहाँ पे शुरुआत में कुछ किलोमीटर तक इसमें फ्रेश वाटर होती है, पर जैसे ही ये बलोतरा पहुँचती है, बलोतरा बा, बारमेर, बारमर में है, है ना, तो यहाँ पे जो है सो सलाइन वाटर होने लगती है, क्योंकि वहाँ पे जो सरफेस है उसकी जो सॉल्ट कंटेंट है बहुत ज़्यादा है, है ना। तो ये आपको लूनी रिवर। अब बराक रिवर कहाँ है? बराक रिवर आपको पता है मणिपुर, जो फ्लो होती है वो मणिपुर में, नागालैंड में और मिजोरम और असम, ठीक है, तो ये याद रखनी है। देन घग्गर रिवर के बारे में पता है आपको, शिवालिक हिल्स हिमाचल प्रदेश से वो निकलती है और पंजाब, पंजाब, हरियाणा और राजस्थान में फ्लो करती है। तो इतना आप याद रखेंगे तो आपको काम चल जाएगा, ठीक है, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है कि Moribund delta is a sub division of which following delta. Moribund delta जो है वो किसका सब डिवीजन है, है ना, किस डेल्टा का? तो इसमें क्या है, महानदी डेल्टा, बंगाल डेल्टा, कावेरी और कृष्णा गोदावरी डेल्टा। तो ये आपको दिया हुआ है। जो मोरीबंद डेल्टा जो है वो आपको बंगाल डेल्टा का सब डिवीजन है, है ना। मोरीबंद डेल्टा यहाँ पे है, ठीक है। सो दिस इज, ठीक है ना, बे ऑफ बंगाल में आप समझ गए, इसमें कलकत्ता, ये बंगाल डेल्टा के नाम से जाना जाता है, ठीक है। So this is all about the first part of 2019। Next video में हम लोग सेकेंड पार्ट करेंगे। And this is the quotation of the day. In order to become the 1% you must do what the other 99%। आपको अगर 1% में आना है, 1% बनना है, ठीक है, तो आपको वो करना पड़ेगा जो 99% लोग नहीं करते हैं, ठीक है। So thank you all for watching. आप pdf यहाँ से ले सकते हैं, T P Y Q underscore pedia. Any suggestion और any issues in any options you can write us on UPScpyqpedia@gmail.com और Telegram channel P Y Q underscore pedia पे आप इसकी pdf प्राप्त कर सकते हो। एंड कमेंट सेक्शन में बाकी कोई इशू हो तो लिख सकते हो, यहाँ पे आपको वीडियो मिल जाएंगी। So thank you all for watching, will meet you in next video. Thank you.